नमस्ते दोस्तों, मैं समीर गोयल, यूट्यूब पर जैपुर्द पिंक सिटी चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ यदि आप मीठा खाने के शौकीन हैं, तो सूजी का हलवा तो आप अक्सर खाते होंगे सोचिए, यदि इसमें ताजा सेब डाल दिया जाए, तो इसका स्वाद कितना मजेदार हो जाएगा और यह है पौश्टिक भी हो जाएगा तो आईए, आज बनाएं सेब और सूजी का हलवा इसे बनाने के लिए हमें चाहिए सेब, सूजी, गी, चीनी, इलाइची पाउडर और सूखे मेवे आप यहाँ रेसिपी मेरी वेबसाइट जैपूर्दपिंकसिटी.com से प्रिंट भी कर सकते हैं सबसे पहले सूजी को कम आज पर सुनेरा होने तक भून लीजिए अब इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने दीजिए जब तक सूजी ठंडी हो तब तक सेब को छील कर कद्दू कस कर लीजिए अब एक कड़ाही में घी गर्म करिए और इसमें कद्दू कस किया हुआ सेब डालकर मद्यम आज पर 5 मिनट तक पकाईए अब इसमें गूनी हुई सूजी डालिये और रंग बदलने तक कम आज पर लगातार चलाते हुए पकाईए रंग बदलने पर इसमें पानी और चीनी डालिये और कम आज पर गाड़ा होने तक पकाईए आखिर में इलाइची पाउडर और सूखे मेवे डालिए और अच्छी तरह मिला कर आज से उतार लीजिए तैयार है स्वादिष्ट और पॉष्टिक सेब और सूजी का हलवा हर शनिवार मेरी नई रेसिपी देखते रहने के लिए मुझे यूट्यूब पर जैपुर्दा पिंक सिटी चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए तैयार है만 झाती न चौटिक से रह heated लीज का है आजसे ऩाल लीजिक झाल